दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कैसे आप एक splendor प्लस को इलेक्ट्रिक बाइक में कन्वर्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं और आपको कितना रुपये टोटल खर्च आने वाला है इसके ऊपर भी हम लोग बात कर लेते हैं। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं हमारी कन्वर्जन किट से लेकर के, क्योंकि बाइक तो आप कोई भी सा यूज़ कर सकते हो। आपके पास अगर सी डी डिलक्स है तो सी डी डिलक्स यूज़ करो, सी डी डॉन यूज़ कर लो, splendor यूज़ कर लो, सुपर splendor यूज़ कर लो, जो भी मन करे आप वो बाइक यूज़ कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर जो मैं यूज़ करने वाला हूँ वो है कन्वर्जन किट। यहाँ पर अगर मैं शुरुआत करूँ तो सबसे पहले आपको एक रिम चाहिए होगा, जो कि एक मोटर होती है, उसी के ऊपर आपको ट्यूब और टायर फिक्स किया जा सकता है या फिर आप ट्यूबलेस टायर भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो सत्रह इंच का ये टायर करीब दो हज़ार वाट का पावर प्रोड्यूस करेगा, जो कि आपको करीब करीब पड़ेगा जीएसटी लगा करके अठारह हज़ार पाँच सौ छब्बीस रुपये का। इसके बाद इस मोटर को रन करवाने के लिए आपको एक कंट्रोलर चाहिए, जो कि करीब चौदह हज़ार एक सौ साठ रुपये का पड़ने वाला है। उसके बाद एक 48 volt to 12 volt DC converter चाहिए, जो कि आपके बाइक में लाइट्स को, हॉर्न्स को और छोटे मोटे कुछ फीचर्स को ऑन कर सके, जो कि 12 वोल्ट चलते हैं। तो उसके लिए आपको कन्वर्टर जो है करीब हज़ार रुपये का पड़ने वाला है। इसके बाद थ्रॉटल चाहिए होगा, क्योंकि आपका जो ये ऑलरेडी जो थ्रॉटल लगा हुआ है बाइक में, जिससे आप अपने बाइक को रेस देते हो, वो काम नहीं करने वाला है। थ्रॉटल आपकी चेंज हो जाएगी, जिसका जो रेट है वो करीब करीब साढ़े तीन सौ रुपये है। इसी के बाद आपको बैटरी में कितना वोल्टेज है, कितना परसेंटेज है, कितना देर चलेगा, कितना किलोमीटर चलेगा, उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो निकालने के लिए आपको एक डिवाइस लगाना पड़ेगा, जिसे आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर छोटा सा बोल सकते हो, लेकिन बैटरी के लिए वो पड़ेगा करीब करीब सोलह सौ रुपये का। इसके बाद आपको वायरिंग की हार्नेस चाहिए होगी, जो कि आपकी splendor प्लस में पहले लगा हुआ है वायरिंग हार्नेस, वो वहाँ पर काम नहीं आएगी, आपको नई वायरिंग हार्नेस की ज़रूरत पड़ने वाली है। साथ में आपको एक स्विच की ज़रूरत पड़ेगी, जिससे आप चाबी कहते हैं, चाबी से ऑन ऑफ करेंगे तो वो हो चाहिए। और एक कंट्रोलर बॉक्स चाहिए, जिसमें छोटी मोटी चीज़ें जो है इंस्टॉल रहेंगी, जिसे आप फ्यूज़ बॉक्स भी कह सकते हो। तो इसका जो प्राइस है वो करीब करीब तीन हज़ार पाँच सौ चौंसठ रुपये है। इसके बाद आपको एक एम सी बी चाहिए, डी सी एम सी बी, जिससे आप अपने घर की बिजली को ऑन ऑफ करते हो, जस्ट वैसा ही वैसा ही आपको एक एम सी बी चाहिए, तो वो पड़ेगा वो करीब करीब छः सौ छब्बीस रुपये का। आपको बैटरी का ब्रैकेट पड़ेगा, बैटरी आप कैसे इंस्टॉल करोगे, फिक्स करोगे, उसको बनवाने के लिए, उसकी जगह को बनाने के लिए आपको करीब करीब सत्रह सौ रुपये डालने पड़ेंगे, तब जाके आप बैटरी का बॉक्स तैयार करवा सकते हो। मेन चीज कि आपको आपका जो बाइक में जो स्विंग आर्म है वो चेंज हो जाएगा। स्विंग आर्म ये वाला काम नहीं करेगा, स्विंग आर्म आपको बदलना पड़ेगा, जिसमें आपका पिछला पहिया फिटेड है उसी को स्विंग आर्म बोलते हैं। तो इसको बदलने के लिए आपको दो हज़ार एक सौ इकहत्तर रुपये की जरूरत पड़ेगी, जिसमें आपका ये स्विंग आर्म आ जाएगा। आप इसी के साथ आपकी बाइक कोई घर्रा करके लेके चल ना दे, कहीं ऐसा ना हो, तो ऐसा एक एंटी थेफ्ट सिस्टम चाहिए जो कि आपके बाइक की व्हील को लॉक कर देगा। जैसे ही आप इसे लॉक करके हट जाएंगे बाइक से और किसी बंदे ने आपकी बाइक को घर्रा करके घसीट करके ले जाने की कोशिश किया, तो आपका जो ये एंटी थेफ्ट सिस्टम है वो व्हील्स को लॉक कर देगा, आपका गाड़ी जो है, बाइक जो है वो आगे जाएगी ही नहीं। तो इस एंटी थेफ्ट सिस्टम को लगाने के लिए आप करीब करीब सात सौ अस्सी रुपये खर्च होने वाले हैं, जिसका जो टोटल कॉस्ट अगर मैं बताऊं, जितनी चीज़ें मैंने आपको अभी अभी गिनाया है, वो टोटल चीज़ का प्राइस करीब चौवालीस हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास आने वाला है।
तो मोटा मोटी पैंतालीस हज़ार रुपये आपके केवल फिटिंग के लग जाएंगे, आपकी नॉर्मल बाइक को ई बाइक बनाने में लग जाएंगे। यहाँ पर अभी मैंने बैटरी की बात नहीं की है, यहाँ पर अभी मैंने आपके बाइक के कॉस्ट की बात नहीं की है। मान लेते हैं आपने बीस हज़ार रुपये की एक थर्ड क्लास बाइक खरीदी जिसका इंजन ख़त्म है, बाइक की बॉडी थोड़ी बहुत ठीक है, आपकी चेसी ठीक है, टायर में थोड़ा बहुत काम है, तो टोटल मिला कर करीब करीब बीस से पच्चीस हज़ार रुपये की आपकी एक बाइक की चेसी टोटल बाइक आ जाती है जो कि आपको चाहिए होगा। तो पैंतालीस हज़ार रुपये वो प्लस पच्चीस हज़ार रुपये की आपकी बाइक जिसका इंजन डेड हो। आप और कम में ला सकते हो अच्छी कंडीशन में बाइक, तो बहुत अच्छी बात है। तो कुल मिलाकर के हो जाते हैं सत्तर हज़ार रुपये। तो आपके अब तक ऑलमोस्ट सत्तर हज़ार रुपये खर्च हो चुके हैं, जिसमें अभी तक आपकी बाइक में बैटरी नहीं लगी हुई है। बैटरी के ऊपर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि आपको पता है कि जितने भी ब्रांड हैं वो बैटरी को लगाने की वजह से बाइक की जो प्राइस है वो ज़्यादा हाई कर देते हैं। और उसके पीछे की वजह ये है कि अगर आपको नॉर्मल पचास साठ की स्पीड पर चालीस की रेंज चाहिए, चालीस किलोमीटर का रेंज चाहिए, तो हर चालीस हज़ार रुपये में आपको चालीस किलोमीटर का रेंज मिलने वाला है। यानी कि एक किलोमीटर के लिए आपको एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने ही करने हैं। तो मान लीजिए आपको सौ किलोमीटर जाना हो तो सौ किलोमीटर के लिए आपको करीब करीब एक लाख रुपए की बैटरी लगेगी ही लगेगी, आप चाहे जो भी कर लो। हाँ, अगर आप लेड एसिड बैटरी के ऊपर जाते हो, जो कि सूखी वाली बैटरी होती है जिसे आप तेजाब वाली बैटरी भी कहते हो, तो वो बैटरी थोड़ी सस्ती पड़ जाती है, लेकिन उसमें जो है लाइफ नहीं मिलती है, साल डेढ़ साल में वो बैटरी ख़त्म हो जाएगी और वो भी तीस से चालीस हज़ार रुपये से कम की नहीं आने वाली है। लेकिन अगर आप लिथियम आयन की बैटरी बनाते हो तो इसकी लाइफ डेफिनेटली पाँच साल छः साल रहने वाली है, जो कि आपकी अभी तक जितनी भी कारें आ रही हैं उसमें हो रही हैं। तो ऐसा मिला लिया जाएगा अगर सौ की रेंज में आपको splendor तैयार करना हो तो सत्तर हज़ार रुपये की बाइक बनी थी मोटर के साथ और एक लाख रुपए की सौ किलोमीटर वाली रेंज वाली आपकी बैटरी बनी है। तो एक लाख सत्तर हज़ार रुपये आपको चाहिए जो बाइक आपको सौ किलोमीटर की रेंज प्रोवाइड करवा सके। तो इस वीडियो से आपको इतनी इन्फॉर्मेशन तो हो गई होगी कि इस वजह से आपकी जो इलेक्ट्रिक bikes हैं, इलेक्ट्रिक स्कूटीज, इलेक्ट्रिक कार्स हैं, वो कितनी महंगी हो जाती हैं। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी जल्दी से नीचे कमेंट में बता देना। भाई वीडियो अच्छी लग गई है लाइक जरूर कर देना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक यार प्लीज़ ख्याल रखना अपना और अपनी bikes का। बाय बाय। ध्यान रहे मैंने जो भी प्राइसेस बताए हुए हैं वो जीएसटी के साथ बताए हुए हैं, क्योंकि जीएसटी ही काफ़ी ज़्यादा है।